आज की इस वीडियो में आपको NPCC JE की तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट आई है, जिसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। इसमें आपको junior engineer की पोस्ट दिखेगी, साइट इंजीनियर की, सीनियर इंजीनियर की और भी सारे बहुत सारे इसमें पोस्ट हैं जिन पे आप लोग अभी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें DIPLOMA और B.TECH सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। और भी इसमें बहुत सारे ब्रांच है, civil, electrical, mechanical, architectural, electronics. तो जो भी कैंडिडेट आप लोग इसमें एलिजिबल होंगे, इंटरेस्टेड होंगे, जरूर से अप्लाई कीजिएगा। फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है, कोई भी एक्सपीरियंस इसमें नहीं मांगा गया है और ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं जरूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं रखा गया कि कोई पार्टिकुलर स्टेट के लोग ही अप्लाई कर सकते हैं, सभी लोग के लिए वैकेंसी निकाली गई है, सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए, जिनसे कि सभी कुछ आपको पता लगेगी। और चैनल पर पहली बार विजिट करिए, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले जो भी इस तरह की जॉब्स और वैकेंसी आती रहती है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और Telegram Channel से जरूर से ज्वाइन होकर रहिएगा, उसका जो लिंक है कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया है, वहाँ पर आप हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। और वहाँ पर बहुत सारे लेटेस्ट न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आती रहती है जो मैं अक्सर यूट्यूब पर नहीं बता पाता हूँ या नहीं बोल पाता हूँ, वो मैं वहाँ पर डाल देता हूँ। वहाँ पर आपको बहुत सारे लिंक्स पीडीएफ मिलते रहते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये National Projects Construction Corporation Limited Government of India का इंटरप्राइज है, इसी के अंदर में ये आता है। और यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ये एक सब्सिडरी है WAPCOS limited का, मिनी रत्ना कंपनी है। जरूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे। कौन कौन से पोस्ट के लिए भी इसमें वैकेंसी निकाली गई है तो यहाँ पर आपको मैं दिखाऊंगा, जो that is site engineer, architecture, junior engineer, senior associate, उसके बाद assistant OS in the discipline of civil, architectural, electrical, mechanical, IT, finance, HR ETC। तो अभी ये सभी डिसिप्लिन से अगर आप लोग कर रखे हैं DIPLOMA, बी B.TECH तो अप्लाई कर पाएंगे। आपका मैंने बताया बहुत सारे पोस्ट हैं, site engineer, architect, junior engineer, senior associate. तो ये सभी पोस्ट में ये सभी डिसिप्लिन से civil, architectural, electrical, mechanical, IT, CSIT department या फाइनेंस एचआर डिपार्टमेंट से अगर आप लोग कर रखे हैं तो इसमें ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा। अभी जो ये जो वैकेंसी है इसकी जो रिक्वायरमेंट है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगी in various state of India. तो जहाँ पर इसमें ऑल ओवर इंडिया में आपकी पोस्टिंग होने वाली है, जहाँ पर भी ज़रूरत होगी वहाँ पर आपको पोस्टिंग किया जाएगा। तो इसमें कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, सभी कुछ मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए और इसी तरह के जो भी जॉब्स और वैकेंसी आती रहती है जानने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए। और आपका जो भी ब्रांच है या क्वालिफिकेशन है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज होंगे आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी। ये सभी ब्रांच वाले बहुत सारे कमेंट आ रहे थे सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल से, तो मैंने आपको इस पर वीडियो बनाया। आने वाले जो वीडियोज होंगे आपसे रिलेवेंट होगा तो जरूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। देखिए ये जो वैकेंसी है अभी डाटा बैंक की तरफ से आ रही है, यानी कि आप जो भी इसमें कैंडिडेट अप्लाई करेंगे सभी का वहाँ पर एप्लीकेशन रिसीव होगा और एप्लीकेशन रिसीव एक डाटा आपका वहाँ पर रिसीव होगा। उनमें से मंथली बेसिक पर उन, वो लोग अपडेट करते रहते हैं। यहाँ पर आप लोग पढ़ पाएंगे CV received for various post will be kept in data bank which will be updated on monthly basic. तो आपका जो भी रिज्यूम है, सीवी है, मंथली बेसिक पर वहाँ पर अपडेट होते रहता है।
उनमें से जो भी कैंडिडेट का सीवी या रिज्यूम अच्छा होता है उन लोगों को कंसीडर किया जाता है। तो यहाँ पर जब भी उनको ज़रूरत होती है उसी डाटा बैंक में से ये लोग जो भी कैंडिडेट उसमें लिए एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं, उनको वहाँ से हायर करता है, उनको मेल करता है, उनको बुलाया जाता है। तो यहाँ पर अभी इसकी जो लास्ट डेट है देख सकते हैं इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस है। तो बहुत इसका लास्ट डेट बहुत दिन तक है। इस डेट तक भी आप लोग इसमें सभी मंथ आप लोग सेंड कर सकते हैं या अभी सेंड कर सकते हैं या अगले मंथ भी सेंड कर सकते हैं। तो आप लोग जितना जल्दी हो या जितना ज़्यादा भी हो इसमें, जैसे कि इस मंथ आप लोग सेंड कर दीजिएगा, फिर अगले मंथ आप लोग सेंड कर दीजिएगा, फिर उसके अगले मंथ यानी कि फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, ये तीन मंथ आप लोग बारी बारी से सेंड कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो चांसेस ऑफ सिलेक्शन प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो जाएगा। कैसे इसको सेंड करना है, तो ये ऑफलाइन फॉर्म है। तो ऑफलाइन फॉर्म में आपको जाना होता है पोस्ट ऑफिस, अपने नज़दीकी पोस्ट ऑफिस में जाइए, इनवेलप एक लीजिए, उसमें आप यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया गया है, इसको अच्छे से फिल कीजिए, यहाँ पर फोटो चिपकाइए, सभी कुछ यहाँ पर आप लोग डिटेल्स फिल कीजिए, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसको यहाँ पर मेंशन कीजिए, आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, क्या डिटेल्स है, सभी कुछ यहाँ पर डाल दीजिए। आप अपना जो भी सर्टिफिकेट है सभी का जीरोक्स कॉपी करके इसमें अटैच कर दीजिए और आपको इसमें नीचे में डेट और सिग्नेचर करके आपको इस एप्लीकेशन को सेंड कर देना है। सेंड करने के लिए जाना होगा आपके नज़दीकी पोस्ट ऑफिस, वहाँ पर इन्वेलप के ऊपर में इस एड्रेस को यहाँ पर मेंशन कर देना है और आपको सेंड कर देना है। लास्ट डेट इसका इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस है, तो इस डेट से पहले आप लोग जरूर से कर सकते हैं जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड है, अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पर पोस्ट मैंने आपको बताया senior engineer, site engineer, architect, junior engineer, senior associate है। तो इनमें से जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं जरूर से कर सकते हैं। यहाँ पर आपका ब्रांच जो सिविल, आर्किटेक्चरल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और आईटी वाले में सीएसआईटी वाले अप्लाई कर सकते हैं और इलेक्ट्रिकल में ट्रिपल ई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, सिविल में ओनली सिविल वाले और आर्किटेक्चरल में ओनली आर्किटेक्चरल वाले अप्लाई कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी रहने वाली है कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर रहने वाली है, जो कि आपको डाटा बैंक में से जब भी उनको ज़रूरत होगी आप लोगों का भी उसमें जिनका मेल वहाँ पर गया होगा, जिनका एप्लीकेशन, तो उन लोगों को कंसीडर किया जाएगा। उसके बाद आप लोगों को आगे की फर्दर इन्फॉर्मेशन, आपको रिटन टेस्ट होगा या इंटरव्यू होगा, उसके लिए आपको बुलाया जाएगा, जिसमें कि आपसे कॉन्टैक्ट किया जाएगा। आपका ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर उसमें रहना जरूरी है, जिसके लिए वो लोग आपसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये था इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन। I hope आप इसको समझे होंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अच्छा लगा हो जरूर से लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो भी इस तरह की जॉब्स और वैकेंसी आती है उसको जानने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि कोई वैकेंसी आप मिस नहीं करोगे। और ये जो पीडीएफ है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा लिंक, Notification Link के नाम से, उस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो ये आप लोग एप्लीकेशन फॉर्मेट डाउनलोड कर लीजिएगा और इसको फिल कर दीजिएगा। प्रिंट आउट जब निकालोगे तो आप लोग इसको भी निकाल लीजिएगा। प्रिंट आउट में ये जो फर्स्ट पेज है इसको भी निकाल लीजिएगा और इसको भी अटैच करके आप लोग सेंड कर दीजिएगा, ताकि आपका जब एप्लीकेशन रिसीव हो तो वहाँ पर पता चले कि आप किस पोस्ट के लिए एप्लीकेशन दिए हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।